जुनाव के नतीजी आर्पी भारत के साथ आर्पी भारत केवल खबरें और कुछी हैं जारखंड में सबकी नजरे टिकी हैं बेर्मों के उप चुनाव उपर जहां तीन पार्टियों से तीन दिगज उमीदवार जोरदार ढंग से अपनी बाप जंता के बीच पहुंचा रखे हैं इसमें से एक है लालचंद महतो बहुजन समाज पार्टी से लालचंद महतो अपनी किसमत आजमा रखे हैं लालचंद महतो मंत्री रह चुके हैं और अभी बेर्मों वासियों के लिए अनेक घोशनाए कर रखे हैं आप कई एक दल बदल चुके हैं आरपी भारत से बात करते हुए उन्होंने कहा कि दल माइने नहीं रखता सिधान्त माइने रखता है यदि पार्टी यहां वादा करके मुकरती तो वहे कदापी उनका साथ नहीं देंगे क्या कहां आर्पी भारत से बात करते हुए देखिए इस रिपोर्ट में समवादाता मनिश कुमार जा की खास रिपोर्ट नमस्कार आर्पी भारत में आप तमाम दर्षकों का स्वाज़त है और मैं हूँ मनिश कुमार जा अभी बेर्मो का उपचुनाव किस परकार से हावी है लोगों के सर चड़ कर बोल रहा है मैं आपको ग्राउंड से दिखाने का परियास करता हूँ और यह भी बताने का परियास करता हूँ कि कौन-कौन से परत्यासी किस-किस तरह के मुद्दे लेकर आपके सामने आ रहे हैं और जन्ता उसको समझने में कितना सक्षम हो पाई है अभी हमारे साथ चुकि डूंगरी बिधान सभाज से जीते भी हैं वहां से मंत्री भी रहे हैं इस बार पहली बार यहां से चुनाओ लडने जा रहे हैं तो हम उनसे जानने का परियास करेंगे कि आखिर वहां की जन्ता को जो फैसलिटी उपलब्द करा पाए थे यहां क्या भीजन है और आखिर यहां से यह फिर से खड़ा हुए जो इनका कारेचित नहीं रहा था तो आखिर इसके पीछे रिजन क्या है और जन्ता को कैसे समझा पाएंगे कि जन्ता इन्हें ही चुने स्वाज़त है आपका सबसे पहले तो सुब कामना है आपको आने वाल एलक्षन के लिए तो सर आप बताना चाहेंगे कि आप पहली बार यहां से आ रहे हैं लोगों को कैसे समझा पाएंगे कि यू आदबेश देखिए आप मेरे निवास में मेरे साथ बातकित कर रहे हैं मैं बेर्मो का मुल वासी हूँ मैं बेर्मो का असानी निवासी हूँ भले मैं जुम्री से विधायक रहा हूँ मंत्री रहा हूँ लेकिन कारच्छत्र के अंदर में बेर्मो भी मेरा कारच्छत्र रहा है मैं बेर्मो के समझाओं के लेकर के लगातार अपने जीवन काल में लड़ता रहा हूँ मजदुरों को लेकर के अंदलोन करता रहा हूँ यहाँ दो थर्मल पावरिश सेशन है बहुत बड़े बड़े डी बी सी का बोकारो थर्मल है शंदेपूरा थर्मल है सारे थर्मल पावरिश सेशन में आस्थानी मजदोनों के मांग को ले करके मैं घहराव करता रहा हूँ मजदोनों के बिरुट जो भी मनेजमेंट का एक्षन होता रहा है आस्थानी लोगों के जो पेच्छा होती रही है मैं उसमें बर्चर के जो है आस्थानी लोगों के साथ मैं खड़ा रहता था और यही कारण है कि बेर्मों के जो कुलरी च्छेतर हैं वहां भी हमारे संगठन है हिन मजदोन किसान उनियन के नाम से हमलों का संगठन भी चल रहा है मजदोनों के बीच में और आस्थानी के मुदों के लेके बराबर में लड़ता रहा हूँ जैसे आपका यहां जो बिस्थापित बहुत बड़ी समस्या है बिस्थापितों के जो समस्या है उन्हें जमीन के बदले जो मौज़ा मिलना चाहिए मार्केट रेट से वो मार्केट रेट से नहीं मिलता साग सब्जी के भाव से جमीन का रेट निर्धारित किया गया है जिसका मैं लगातार वीरोद कर रहा हूँ जमीन के बदले जो किसानों को नोकरी मिलना चाहिए मैं उस मांग को लेके बराबर लड़ता रहा हूँ जमीन के जो पुनर्वास की जो बात होती है पुनर्वास के लिए जो है कोई भी संगठन जो है कोई भी नेता जो है उठाते नहीं रहे चुकि मैं मही यहां का विस्थापित हूँ अब देख रहे हमारे घर के चारों तरफ जो है कोईरी जिया कौलनी वगरा बसे हुए है मैं भी यहां का विस्थापित हूँ अब विस्थापित होने के नाते विस्थापितों को समस्या को लेकर मैं बराबर लड़ता रहा हूँ और इसलिए इन मुद्दों को ले करके विस्थापितों को समस्या का समाधान हो विस्थापितों को बार के द्रेट पर जो है मौजा मिले विस्थापितों को जो है जमीन के बदले नोकरी मिले विस्थापितों को जो पुनर्वास की जो सरकार जोजना बनाए और तो और जो य बैंक में डाल करके जो रहियत थे गर्मेजरवा रहियत थे जिनका फंडमेंटल राइट है उस राइट को छिनने का काम किया गर्मेजरवा जमीन रद करने का काम किया गर्मेजरवा जमीन का बंदवस्ती रद करने का काम किया इस सारे मुद्दों के लेकर के कोई भी नेता च किसी ने भी आवाज नहीं उठाई लाज्चन महतों कालोई पूरे राज में। दूसरी बात जो है, जारकन में 55% पिछड़े हैं, 55% यहां जारकन में पिछड़े हैं, और पिछड़ों को जो है यहां कम से कम 50% आरचन मिलना चाहिए, इस सवाल को लेकर भी कोई भी राजनी तिक दल, रगबरदास के समय में मैंने बहुत परियास किया, कि वो रगबरदास तुम पिछड़े हो, तुम पिछड़ों का आरचन जो 27 से घटा करके 14% कर दिया गया है, उसको जब बलाया जाए, लकिन रगबरदास ने इस पर कोई नोटिस नहीं लिया, इसलिए भारतिये जनता पाटी जो है, पिछड़ा बिरोदी है, दलीद बिरोदी है, मजदूर बिरोदी है, और इन सवालों को लेकर के, इन लोगों में कोई यहां इस इस इसी में नहीं ह कि लोग बिरोद करें, यहां 50 साल कांग्रेस जीता रहा है बेरमों से, 30 साल यहां बाबुर, राज़ंदर बाबुर रहे हैं, और बिंदेसी दुबे कांग्रेस के जीता है, 50 साल यहां बीजे पी जीता है, तो 25 साल बीजे पी जीता है, 10 साल बाटूल जी जीता है, 10 साल में कहीं भी ग्रामी छेतर में सिचाय के जोदना नहीं बनी दस साल में यहां इस लोग चाहते हैं यहां तो फैक्टरी बैठ सकता था सरकार पर दबा बनाते जो कुट्यूरों देयां लग सकता था क्यों यहां कोला है विजली है पानी है और वकार शिर का लोहा है और यही इन सामगदी में सामगदी जो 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 ज़रा था एक PCP Factor को बठाने के लिए लेकिन इन लोगों ने कोई पाहल नहीं की ना यहां का पारलेमेंट ने कभी पारलेमेंट में ने यहां का कोई MP उठाया ना विदान सभा में कभी राबूराजंदर सिंग उठाये ते इन सारे सबालों को लेकर के यहां जो बेरोजगारां को जो अंबार खड़ा है मैं परियास करूंगा पांस साल चार साल जो भी मौका मिलेगा कि जारखन में जारखन के धर्ती में खास करके बेरमों में जगा जगवा है चोटा-चोटा जो है कुटी उजदोग लगे मैं सरकार प काम कर नहीं कर रहे तो पार्टी के साथ ख़ड़ा रहेंगे यह मेरा मुद्दा यह थे लालचन महतोजी जो बता रहे थे कि पार्टियों से बड़ी है बुद्दा यानि जनता के सामने जब यह जाते हैं तो यह लेके जाते हैं कि हम आपके लिए यदि सरकार कोई हो उसमें की सामिल हों लेकिन इनकी बात नहीं मानी जाती हो अर्थार्थ यदि वह जन भी रोधी हो और जन की बात ना सुनी जा रही हो तो पाट यहां बदली भी जा सकती हैं जो अस्थानिये मुद्दा इन्हों ने दिया बेरोजगारिक बढ़ी है यहां स्वास्तु बेवस्था चर्मराई है सिच्छा बेवस्था चर्मराई है यदि यह जीतके आते हैं तो भले ही सरकार के सिखी हो यदि कोई भी सरकार इनके सिध्द्धान्तों पर चलती है और जनता के लिए कांव करती है तो इन्हें सपूर्ट करेंगे और जन कल्यान के लिए क्लकर Ezिए अब थ खेली धन्यवाद